आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने samsung के फ़ोन में assistant menu के ऑप्शन को कैसे ऑन कर सकते हैं और इसका क्या यूज़ है। आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। यहाँ पर इस ऑप्शन को ऑन करने से कुछ इस टाइप का आइकन आपके होम स्क्रीन पर ऐड हो जाएगा और इस पर क्लिक करके आप recent button, home button, back button, screen off कर सकते हैं, यहाँ से वॉल्यूम मैनेज कर सकते हैं और स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो इस ऑप्शन को ऑन करने के लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए। सेटिंग्स में आने के बाद नीचे आइए और नीचे आएंगे आप तो आपको मिलेगा एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन। तो यहाँ पर आप एक्सेसिबिलिटी पर क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे की तरफ आपको मिलेगा इंटरेक्शन का ऑप्शन। इस वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको मिल जाएगा assistant menu के नाम से ऑप्शन। आपका यहाँ पर ये ऑफ होगा तो इस पर क्लिक करके इसे ऑन करिए और ये मेन्यू यहाँ पर ऐड हो जाएगा। तो इस टाइप से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी सारे ऑप्शन है जैसा कि आप देख सकते हैं, इस एरो से आगे कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।